नमस्कार एंड स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो में। हम Fundamental rights जो हैं उनको कंटिन्यू कर रहे हैं। आज हम जो फंडामेंटल राइट है आर्टिकल 14 डिस्कस करेंगे। तो आज का हमारा सेशन आर्टिकल 14 का होगा, 15 का होगा, 16 का होगा, आर्टिकल 17 और आर्टिकल 14 जो है वो मेनली बात करता है इक्वालिटी की।
आर्टिकल 18।
तो आर्टिकल 14 किसकी बात करता है? इक्वालिटी की बात करता है। तो इसकी हम अगर स्टेटमेंट देखें, state shall not deny any person equality before law और the equal protection of laws within the territory of India on the grounds of race, caste, sex, religion, place of birth. तो इसका मतलब ये है कि लॉ के आगे क्या है, सारे इक्वल हैं। लॉ के आगे सारे इक्वल हैं और लॉ क्या करेगा, सभी को एक नज़रों से देखेगा। क्या करेगा, एक नज़रों से देखेगा। मतलब absence of special privilege enjoy by a particular individual in the eyes of law. मतलब कोई भी लॉ की नज़रों में कोई भी एक स्पेशल जो है, कोई भी इंडिविजुअल स्पेशल नहीं है, सभी क्या है, सभी इंडिविजुअल इक्वल हैं लॉ की नज़रों में। आपका कोई भी रैंक है, आपका कोई भी रैंक है, आपकी कोई भी पोजीशन है, आप गवर्नमेंट ऑफिस में कोई भी पोजीशन होल्ड करते हैं, चाहे वो कितनी भी बड़ी है और कितनी भी छोटी है, उस पोजीशन का फ़ायदा नहीं उठा सकते। मतलब उस पोजीशन के बेस पर आप प्रिविलेज नहीं ले सकते स्टेट से, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि आपकी चाहे कोई भी रैंक है, कोई भी पोजीशन है, आपको एक जैसी मतलब लॉ की नज़रों से देखा जाएगा। और आपको अगर आप कोई क्राइम करते हैं, एक ऑर्डिनरी इंसान है और एक स्पेशल पर्सन है, स्पेशल पर्सन मतलब बोल लो कि वो हायर रैंक जो है हायर रैंक है उसके पास, ठीक है, पब्लिक ऑफिस में, गवर्नमेंट ऑफिस में उसका हाई रैंक है। तो ये जो बंदा है और ये जो ऑर्डिनरी मैन है, तो अगर ये कोई क्राइम करते हैं तो इनको सेम कोर्ट में जाना है, ठीक है, जो सेम कोर्ट ऑफ लॉ है उसमें उनको जाना है और सेम लॉ के थ्रू इनको गुजरना है। सेम लॉ के थ्रू इनकी जो ट्रायल होगी वो सेम लॉ के थ्रू होगी। ऐसा नहीं है कि ये अगर ये एक ब्यूरोक्रेट है, अगर ये एक आईएएस ऑफिसर है और यहाँ पे एक ऑर्डिनरी इंसान है, ठीक है, ये ऑर्डिनरी इंसान है, तो इनको क्या करना है कि सभी को क्या करना है, इनको इनको दोनों को जो कोर्ट ऑफ लॉ है उस कोर्ट ऑफ लॉ में इन दोनों की ट्रायल होगी सेम लॉ के अनुसार। सेम जो कानून है वो इनके ऊपर इम्प्लाई होंगी, सेम धाराएं इनके ऊपर अप्लाई होंगी इनके क्राइम के अनुसार। तो ऐसा है कि इनको अलग अलग कोर्ट में नहीं जाना है, सेम कोर्ट में इनकी ट्रायल होगी। लेकिन फ्रांस में ऐसा नहीं है। फ्रांस में क्या है, फ्रांस में ब्यूरोक्रेट्स के लिए अलग कोर्ट है और ऑर्डिनरी इंसान के लिए अलग कोर्ट है। लेकिन इंडिया में क्या है, इंडिया में सभी के लिए एक ही कोर्ट है। इसको बोलते हैं इक्वालिटी बिफोर the law. मतलब क्या है कि सभी के सभी लोग जो हैं वो इक्वल हैं। एक ब्यूरोक्रेट, एक ऑर्डिनरी इंसान और एक पब्लिक ऑफिस जो होल्ड करता है इंसान, चाहे वो कितनी भी बड़ी पोस्ट पे है, ठीक है, तो वो क्या है, और चाहे वो कितनी भी छोटी पोस्ट पे है, तो उसका जो ट्रायल होगा वो सेम लॉ के बेसिस पे होगा, सेम कोर्ट में होगा। ऐसा नहीं है कि बड़े लोगों के लिए अलग कोर्ट, बड़ा वगैरह कोई नहीं होता। बस है कि उसकी जो पोस्ट है, उसकी पोजीशन जो है, उसका रैंक जो है, उसके रैंक के बेस पे उसको हायर कोर्ट मिलेगा और ऑर्डिनरी इंसान को उसके रैंक पे, रैंक के बेस पर या ऑर्डिनरी होने के नाते उसको लोअर लोअर कोर्ट मिलेगा। ऐसा यहाँ नहीं होता है। हमारे यहाँ पे चाहे वो कितना भी बड़ा इंसान है, कितना भी छोटा इंसान है, उसको सेम ही कोर्ट में जाना और सेम ट्रायल के थ्रू गुजरना है।
लेकिन इसमें कुछ एक्सेप्शंस हैं। जो प्रेसिडेंट होता है और जो गवर्नर होता है उसके लिए ये चीज़ें लागू नहीं होती, उनको इन चीज़ों से प्रिविलेज है, ठीक है। तो the president and governor are not answerable to the court of law for discharge of their official function. अपने ऑफिशियल फंक्शन में अपनी ड्यूटीज़ को डिस्चार्ज करते time they are not answerable to any court of law. और इनके खिलाफ, प्रेसिडेंट और गवर्नर के खिलाफ ना कोई सिविल प्रोसीडिंग्स चल सकती है और ना कोई क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स चल सकती है। ऐसी सिविल प्रोसीडिंग्स जिसमें क्या हो सकता है, जिसमें आपको राहत मिल सकती है, इसमें रिलीफ मिल सकता है, तो अगर वो आपको इनके खिलाफ चलानी है तो आपको दो मंथ पहले का नोटिस देना पड़ेगा, ठीक है, दो मंथ्स पहले का आपको नोटिस देना पड़ेगा। लेकिन जो क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स हैं वो किसी भी तरह से आप इन दोनों के अगेंस्ट जो है वो नहीं अप्लाई कर सकते, नहीं चला सकते क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स। तो प्रेसिडेंट और गवर्नर को ये इम्यूनिटीज़ होती हैं। कुछ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स होते हैं, सॉरी कुछ जो इम्यूनिटीज़ होती हैं वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स को भी होती हैं। वो क्या होती हैं कि ड्यूरिंग परफॉर्मिंग their duties, और we can say that कि during the ongoing session of the parliament ये जो एमपीज होते हैं they are not answerable to any court of law, ठीक है। इनको इम्यूनिटीज़ होती है कि इनको अगर कोई मतलब, अ, समन करे तो ये ना भी जाएं तो तभी भी कोई इशू नहीं खड़ा हो पाएगा, तो इनको ये इम्यूनिटीज़ होती हैं। लेकिन, अ, सेशन खत्म होने के बाद इनको जो है वो अपेयर होना पड़ता है कोर्ट के सामने। तो इक्वालिटी बिफोर लॉ जो कंसेप्ट है ये ब्रिटिश ओरिजिन का है, और जो equal protection of law concept है वो I think वो, अ, यूएसए के ओरिजिन का कंसेप्ट है। तो ये एक नेगेटिव कंसेप्ट है, मतलब ये एब्सेंट करता है किसको, स्पेशल प्रिविलेजेस को ये एब्सेंट करता है कि कोई भी इंसान हो, चाहे उसको कोई भी रैंक पोजीशन है, कोई ऑर्डिनरी इंसान है, तो उसको क्या होगा, स्पेशल प्रिविलेजेस जो हैं वो नहीं दी जाएंगी, irrespective of their social status with subject to the jurisdiction of court. और उसको क्या करना है, सेम कोर्ट में जाना पड़ेगा, चाहे वो कितना भी बड़ा आदमी है, उसको सेम कोर्ट क्या करेगा, स्यू करेगा। The term equality before law is an element of the concept of rule of law, ठीक है। तो ये रूल ऑफ लॉ के कंसेप्ट के साथ जो है वो मैच करता है। जो equal protection of law concept है ये लिया गया है अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से, ठीक है। इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ कहाँ से लिया गया है, अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है। ये एक पॉजिटिव वर्ड कंसेप्ट है, ठीक है। ये क्या कहता है कि सभी को इक्वल ट्रीटमेंट देना है, इसको सभी को इक्वल ट्रीटमेंट देना है, लेकिन जो सर्कमस्टांसेस हैं वो भी इक्वल होने चाहिए। जैसे कि हम देखें कि एक फैमिली है, ठीक है, एक, एक इंसान है, उसके दो बच्चे हैं, ठीक है, B one and B two. जो बी वन है वो काफ़ी अच्छा है पढ़ाई में और जो बी टू है वो काफ़ी डाउन है, ठीक है, वो इतना अच्छा नहीं है पढ़ाई में, लेकिन इन दोनों को एक कंपटीशन में पार्ट लेना है, ठीक है, एक कंपटीशन में इन दोनों को पार्ट लेना है। इस कंपटीशन में पार्ट लेने के लिए बी वन तो अगर हम कंपटीशन में भेजें ये अच्छा कर लेगा, लेकिन बी टू को भेजें तो ये अच्छा नहीं कर पाएगा कंपटीशन में। तो पेरेंट्स को क्या करना है, ये जो पेरेंट है इनके, ठीक है, ये जो पेरेंट है, पेरेंट को क्या करना है कि एक्स्ट्रा एफर्ट देने हैं। सबसे पहले कंपटीशन में जाने से पहले बी टू को, बॉय टू को एक्स्ट्रा एफर्ट देने हैं, और जो बॉय बी टू है उसको बी वन के इक्वल करना है। मतलब बॉय जो बी वन जितना पढ़ा लिखा है, जितना वो अच्छा है पढ़ने में, उतना ही बी टू को करना है और फिर जाके इनको क्या करना है, कंपटीशन में भेजना है, ठीक है। उसके पहले नहीं भेजना। अगर उसके पहले भेजेंगे तो बी, बी टू का तो कन्फर्म है वो फेल है, ठीक है, बी टू का कन्फर्म है वो फेल है, लेकिन बी वन का वो पास है। लेकिन अगर हम इनको कंपटीशन में भेजना तो पेरेंट्स का क्या फर्ज बनता है कि बी टू के ऊपर जो है वो एक्स्ट्रा फोकस करें, एक्स्ट्रा ध्यान दें, बी टू के ऊपर जो है एक्स्ट्रा हार्डवर्क करें और बी टू को बी वन के इक्वल बनाएं और फिर उनको कंपटीशन में भेजें। यही बात करता है इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ कि पहले सर्कमस्टांसेस, पहले जो चीज़ें हैं, पहले जो सिचुएशंस हैं वो इक्वल करो और फिर जो ट्रीटमेंट है वो इक्वल दो, ठीक है। तो equal protection of laws means apply the same law only when all are same. Law तभी अप्लाई करना है जब लॉ, जब सारे सेम है। Law will protect all equally only when are all equal. If they are not equal we will make them equal first by giving extra care to the weaker section of the society. और इसको क्या कहते हैं हम? इसको कहते हैं पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन और प्रोटेक्टिव डिस्क्रिमिनेशन। और इसका एम क्या होता है, इसका ऑब्जेक्टिव एम क्या होता है कि एक वेलफेयर स्टेट को क्या करना है, वेलफेयर स्टेट को बनाना है। पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन करके, पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन का मतलब ये है कि जो वीकर सेक्शन है उस पे, उसके ऊपर एक्स्ट्रा केयर देनी है, उसको, उसको एक्स्ट्रा फोकस देना है और उसको स्ट्रॉन्ग सेक्शन के इक्वल बना के फिर जो है हमें लॉ जो है इंप्लीमेंट करना है। इससे क्या होता है, इससे ही तरक्की होगी और एक वेलफेयर स्टेट का जो है वो निर्माण हो पाएगा। एक चीज़ है, आप नोट बना के लिख सकते हैं या नोट बना के सुन लो उसको। कोई भी इंसान जो है अपने न्यूज़पेपर में, अपने न्यूज़पेपर में किसी भी प्रकार की न्यूज़ देता है, चाहे वो सिविल हो या क्रिमिनल हो, उसको हम कोर्ट में स्यू नहीं कर सकते, ठीक है। और अगर वो ट्रू रिपोर्ट बताता है कि पार्लियामेंट में क्या हुआ, true report of the parliament बताता है, तब भी हम उसको क्या करते हैं, कोर्ट में हम उसके खिलाफ कोई भी मतलब लीगल एक्शन हम उसके खिलाफ नहीं ले सकते। अगर वो अपने न्यूज़पेपर में कोई भी पब्लिकेशंस देता है और पार्लियामेंट की कोई ट्रू रिपोर्ट बाहर लाता है तो उसके खिलाफ हम कोर्ट में नहीं जा सकते। और एक चीज़ ये है कि कोई भी इंसान जो, अ, एमपी है वो किसी भी तरह का वोट देता है और वो कुछ भी बोलता है पार्लियामेंट में, वो कोई भी वोट देता है या कुछ भी बोलता है, इन बेसिस पे, उसके वोट देने के बेसिस पे और उसके बोलने के बेसिस पे हम उसको कोर्ट में पेश नहीं कर सकते, उसके खिलाफ लीगल एक्शन नहीं ले सकते। वो कुछ भी बोल सकता है, उसको इम्यूनिटी है, उसको आज़ादी है, वो पार्लियामेंट में कुछ भी बोल सकता है और किसी भी पार्टी के लिए, किसी भी, आ, मतलब, आ, किसी भी बिल के लिए वो किसी भी तरीके का वोट दे, वोट दे सकता है। वो नेगेटिव वोट दे सकता है, पॉजिटिव वोट दे सकता है और एब्सटेन भी कर सकता है। तो इसके लिए हम उसको कोर्ट में स्यू नहीं कर सकते। और कोई भी इंसान अपने न्यूज़पेपर में किसी भी प्रकार की जो है न्यूज़ दे सकता है, वो चाहे सिविल हो या चाहे क्रिमिनल हो। और कोई जर्नलिस्ट अगर ट्रू जो है, ट्रू रिपोर्ट पार्लियामेंट की अगर लाता है सामने, तो उसके खिलाफ भी हम क्या करते हैं, हम उसके खिलाफ कोर्ट में नहीं जा सकते। आर्टिकल 15 क्या बोलता है, prohibition of discrimination only on the grounds of race, religion, caste, sex and place of birth. मतलब जो स्टेट है वो किसी भी सिटीजन को, किसी भी सिटीजन को डिस्क्रिमिनेट नहीं करेगी on the grounds of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ। आज भी क्या होता है कि आज भी क्या होता है कुछ जो गवर्नमेंट जॉब्स हैं, कुछ गवर्नमेंट जॉब्स में क्या होता है कि जो वुमेन के लिए जो वैकेंसीज हैं वो नहीं रहती हैं। लेकिन जैसे फॉर एग्जांपल हम बोलें कि जैसे पायलट की वैकेंसी होती है वो वुमेन के लिए नहीं रखते हैं। आज कुछ वुमेन जो हैं वो पायलट ज़रूर बन रही हैं, लेकिन पहले ऐसा था कि वुमेन के लिए पायलट की वैकेंसी नहीं थी। ये, इसके लिए कुछ रीजंस हैं, कुछ बायोलॉजिकल रीजंस हैं। फॉर एग्जांपल जिसका एक रीजन आप ये भी बोल सकते हो प्रेगनेंसी, इस वजह से क्या होता था कि उनके लिए वैकेंसी नहीं थी एयरफोर्स में, ठीक है, एयरफोर्स में उनके लिए वैकेंसी नहीं थी। लेकिन आज जो है वुमेन पायलट बन रही हैं, आज सब कुछ इक्वल है। तो जो कास्ट है वो भी डिस्क्रिमिनेशन का बेस है। जैसे कि बैकवर्ड क्लास है, कोई बैकवर्ड क्लास है वो काफ़ी पिछड़ी हुई क्लास है, तो उसको हम एक्स्ट्रा केयर देते हैं, एक्स्ट्रा एजुकेशन देते हैं, उसको रिजर्वेशन देते हैं और एक्स्ट्रा केयर देते हैं ताकि वो जो कास्ट है वो अपलिफ्ट हो सके। इसको हम पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन कहते हैं। जैसे कोई रिलीजन है, ठीक है, रिलीजन है तो रिलीजन को हम क्या करते हैं, रिलीजन को हम फ्रीडम देते हैं कि वो अपने एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स बना सकें, ठीक है। जैसे कि क्रिश्चियन मिशनरीज का स्कूल है, उसमें क्या होता है कि ज़्यादातर जो है क्रिश्चियंस ही एडमिशन्स लेते हैं। तो जो माइनॉरिटीज़ हैं उनको जो है, उनको क्या है, उनको राइट है कि वो अपने एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स बना सकते हैं। उनमें हो सकता है कि वो अपने अपने ही लोगों को जो है, अपने ही धर्म के लोगों को, अपने ही रिलीजन के लोगों को एडमिशन दें, तो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। तो आर्टिकल 15 जो है वो वुमेन और चिल्ड्रन के लिए क्या कहता है, वो ये कहता है कि वीमेन और चिल्ड्रन के लिए हम क्या करते हैं कि स्पेशल जो है, स्पेशल प्रोविजंस हम ला सकते हैं, स्पेशल हम स्कीम्स ला सकते हैं उनकी अपलिफ्टमेंट करने के लिए, वीमेन की अपलिफ्टमेंट करने के लिए और चिल्ड्रन की अपलिफ्टमेंट करने के लिए। जैसे कि आपको पता है मिड डे मील होती है, ठीक है, मिड डे मील होती है और उसके बाद स्कॉलरशिप्स होती हैं वुमेन के लिए, ठीक है, मिड डे मील्स होगी, स्कॉलरशिप्स होगी। तो ये चीज़ें जो हैं ये सरकार किस लिए अनाउंस करती है, वुमेन और चिल्ड्रन की अपलिफ्टमेंट करने के लिए। जैसे कि रिजर्वेशन मिलती है, किसको मिलती है रिजर्वेशन? रिजर्वेशन मिलती है ओबीसी को रिजर्वेशन मिलती है, ईडब्ल्यूएस को रिजर्वेशन मिलती है। तो ये जो रिजर्वेशंस हैं ये क्लासेस को, इनको अपलिफ्टमेंट करने के लिए इनकी हमें रिजर्वेशन देते हैं कि एक बार ये अपलिफ्टमेंट हो जाए तो फिर जो हम लॉ हैं वो इक्वली इंप्लीमेंट कर पाएँ। तो ये रिजर्वेशन उनको दी जाती है इनकी अपलिफ्टमेंट करने के लिए। लेकिन इसका जो कोटे का बेनिफिट है वो ना तो प्रेसिडेंट का बच्चे उठा सकते हैं, ना गवर्नर के, ना यूपीएससी जो क्वालिफाई करते हैं ना वो उठा सकते हैं, ना स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन वाले उठा सकते हैं, ना कैग के बच्चे उठा सकते हैं। इस तरह के जो वीआईपी जो पब्लिक ऑफिस हैं उनके बच्चे जो हैं इसका बेनिफिट जो है वो नहीं ले सकते हैं। तो ये लेक्चर काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो ये था आर्टिकल 14 और आर्टिकल 15 के लिए। तो आज का लेक्चर हम यहीं तक रखेंगे। Thank you so much and God bless you all.